Good morning students. Today I am going to teach you chapter money and today's topic is coins and notes. आज हम इस वीडियो में क्या पढ़ेंगे? कॉइन्स और नोट्स के बारे में। तो आपको क्या करना होगा, आपको कॉइन्स और नोट्स के बारे में समझना है तो आपको क्या करना होगा, इस वीडियो को ध्यान से देखना होगा, सुनना होगा कि मैं आपको इस वीडियो में क्या बता रही हूँ और क्या समझा रही हूँ। जब तक आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे नहीं, सुनेंगे नहीं, तब तक आपकी समझ में भी कुछ भी नहीं आएगा। <clears throat> तो इसलिए आपको क्या करना होगा, इस वीडियो को ध्यान से देखना होगा। तो हमारा आज हम नया नया चैप्टर पढ़ रहे हैं। चैप्टर का नाम क्या है? मनी। मनी मीन्स क्या होता है? पैसा। तो आज हम किस टॉपिक पे पढ़ेंगे? कॉइन्स एंड नोट्स के बारे में, कि हमारे जो इंडिया में कौन सी करेंसी चलती है। तो आज मैं आपको उन नोट्स और कॉइन्स को बताऊंगी कि कौन से सिक्के हमारे इंडिया में चलते हैं और कौन से नोट्स। तो ठीक है, मैं अब आपको बताने जा रही हूँ। तो आपको क्या करना होगा, ध्यान से सुनना होगा और देखना होगा कि मैं कौन सा कॉइन आपको दिखा रही हूँ, नोट्स दिखा रही हूँ। ठीक है, तो अब हम अपने टॉपिक पे आ रहे हैं, कॉइन्स एंड नोट्स। तो first, there are there are two types of currency. कितने टाइप्स के करेंसी होते हैं? टू टाइप्स के। तो there are two types of currency means कितने टाइप्स के होते हैं? टू टाइप्स के। तो फर्स्ट कौन सा टाइप है? कॉइन। तो पहला क्या है? कॉइन्स। और सेकंड टाइप क्या है? नोट्स। मीन्स हमारे इंडिया में कौन से टू टाइप्स के करेंसी चलते हैं? कॉइन्स और दूसरा क्या है? नोट्स। तो आज मैं आपको कॉइन्स और नोट्स के बारे में ही बताने जा रही हूँ, क्योंकि बिना कॉइन्स और नोट्स के बिना हम कोई भी चीज़ को ख़रीद नहीं सकते। शॉप पे जब हम जाएंगे तो हमारे पास मनी होनी चाहिए, मतलब पैसे होने चाहिए, जिससे हम हमें कुछ भी ख़रीदना होगा तो हम क्या कर सकते हैं, बाय कर सकते हैं उसको। तो आज हम उसी नोट्स और कॉइन्स के बारे में पढ़ेंगे। तो मैं पहले आपको क्या बताऊंगी, कॉइन्स के बारे में। तो first I am going to introduce you which currency coins we use. Means हम कौन सी करेंसी कॉइन को यूज़ करते हैं, मैं आपको वो बताने जा रही हूँ। तो फर्स्ट क्या है हमारा, वन रुपीज़। ये क्या है? कॉइन। आपको दिख रहा है यहाँ पे वन रुपीज़। फिर क्या आएगा, टू रुपीज़। हम पहले वन रुपीज़ की कॉइन, ये क्या है, वन रुपीज़ की करेंसी है। ये क्या है, टू रुपीज़। ये है फाइव रुपीज़ और ये है टेन रुपीज़।
तो अब हमारे इंडिया में वन रुपीज़ की कॉइन्स चलती है, टू रुपीज़, थ्री रुपीज़ की कोई कॉइन्स नहीं है, ना फोर रुपीज़ की कोई कॉइन्स है। फिर उसके बाद कौन सा कॉइन आता है? फाइव रुपीज़ का। फाइव रुपीज़ के बाद सिक्स रुपीज़ की भी कॉइन नहीं है, ना सेवन, ना एट, ना नाइन। उसके बाद डायरेक्ट कौन सा कॉइन आ रहा है? टेन रुपीज़ का। तो ये जो फोर है कॉइन्स, ये क्या करते हमारे इंडिया में इन कॉइन्स का यूज़ होता है। पहले फिफ्टी पैसा, टेन पैसा, फाइव पैसा ये सब भी थे, बट वो सब क्या हो गए, अब बंद हो गए। अब सिर्फ one rupees coin, two rupees coin, five rupees coin and ten rupees coin, यही जो सिक्के हैं यही चलते हैं। तो इन्हें हम क्या कहते हैं? कॉइन्स, मीन्स करेंसी कॉइन्स। तो ये क्या है, आपको क्या दिख रहा है? ये कॉइन्स दिख रहा है। ये आप लोगों ने देखा है क्योंकि आप जब शॉप पे जाते हैं कोई सामान बाय करने के लिए तो आपको ये सिक्के और ये जो नोट्स अब मैं दिखाऊंगी आपको, उससे दिए बिना आप कोई भी सामान नहीं खरीद सकते। तो ये क्या है, हमारे कॉइन्स हैं। ये वन रुपीज़ कॉइन, ये टू रुपीज़ कॉइन, ये फाइव रुपीज़, ये टेन रुपीज़। क्योंकि थ्री रुपीज़ की कॉइन, फोर रुपीज़ की coin, six rupees, seven rupees, eight rupees और नाइन रुपीज़ की कॉइन नहीं है। सिर्फ one rupees coin, two rupees coin, five rupees coin and ten rupees coin. तो अब आपको कॉइन्स तो समझ में आ गया होगा कि हमारे इंडिया में कौन-कौन सी कॉइन्स चलती है। तो अब आपको पता चल गया है वन रुपीज़ की, टू रुपीज़ की, फाइव रुपीज़ की और टेन रुपीज़ की। तो ये था हमारा first type of currency coins, ठीक है। मतलब दो टाइप के हमारी करेंसी होती है, कॉइन्स और नोट्स। तो हमने पहला क्या पढ़ा? कॉइन्स। क्या पढ़ा हमने? कॉइन्स। अब हम क्या पढ़ेंगे? नोट्स के बारे में। तो मैं अब आपको वन बाय वन नोट्स बताने जा रही हूँ। तो हम क्या पढ़ेंगे अब? नोट्स। तो पहला है फाइव रुपीज़। यहाँ आपको दिख रहा है फाइव रुपीज़ की नोट। तो क्या है ये? फाइव रुपीज़ की नोट। फाइव रुपीज़ के कॉइन्स भी है और फाइव रुपीज़ की क्या है? नोट भी है। यहाँ आपको दिख रहा है, क्या दिख रहा है आपको? फाइव रुपीज़ की कॉइन और फाइव रुपीज़ का नोट भी है। तो ये क्या है? ये नोट है और ये क्या था? कॉइन्स था। अब हम इसके आगे वाली नोट्स के बारे में देखेंगे। तो ये क्या आपको दिख रहा है? टेन रुपीज़। तो सिक्स, सेवन, एट और नाइन की नोट्स भी नहीं होती है, ना कॉइन होता है ना नोट्स होती है। अब डायरेक्ट किस रुपीज़ की कॉइन, किस रुपीज़ का नोट आया है ये? टेन रुपीज़ का। तो टेन रुपीज़ की नोट कैसी है? ऐसी। फिर उसके बाद ट्वेंटी रुपीज़, इलेवन से लेके नाइनटीन तक की कोई नोट नहीं होती है। उसके बाद क्या है? ट्वेंटी रुपीज़। यहाँ आपको ट्वेंटी रुपीज़ दिखाई दे रहा है। फिर उसके बाद ट्वेंटी वन से लेके फोर्टी नाइन तक की कोई नोट नहीं होती है। उसके बाद हम क्या देखेंगे? फिफ्टी रुपीज़ की नोट।
क्या है ये? फिफ्टी रुपीज़ की नोट। ये आप लोगों को अच्छे से दिखाई दे रहा होगा। अब फिफ्टी रुपीज़ के बाद हम कौन सी नोट देखेंगे? हंड्रेड रुपीज़ की। ये रहा हंड्रेड रुपीज़ की नोट। ये आपको दिखाई दे रहा है अच्छे से हंड्रेड रुपीज़ की नोट। तो हमने पहला नोट क्या पढ़ा था? फाइव रुपीज़ फिर उसके बाद कौन सी नोट आई? टेन रुपीज़ फिर ट्वेंटी, फिर फिफ्टी, फिर हंड्रेड। ये क्या है? ये हमारे इंडिया में ये नोट्स चलती हैं। ये आप लोगों को भी अच्छे से पता होगा क्योंकि नोट सबने देखा है, क्योंकि सबके घरों में जब कोई मम्मी आपको पैसे देती है तो आपको भी पता है कि नोट्स क्या हैं। तो ये कौन सी नोट है? टेन रुपीज़, ये ट्वेंटी, ये फिफ्टी, ये हंड्रेड। अब हम इससे बड़ी बड़ी वाली नोट्स भी देखेंगे। तो अब हंड्रेड के बाद हम कौन सी नोट देखेंगे? टू हंड्रेड। हंड्रेड के बाद कौन सी नोट आई? टू हंड्रेड। फिर उसके बाद थ्री हंड्रेड, फोर हंड्रेड की कोई नोट नहीं होती है। फिर क्या आएगा हमारा? फाइव हंड्रेड। क्या आ गया हमारा? फाइव हंड्रेड। उसके बाद थाउजेंड की भी नहीं है। उसके बाद क्या है? टू थाउजेंड। क्या आएगा हमारा नोट? टू थाउजेंड। तो ये क्या थी हमारी नोट्स थे। ये सारे क्या थे हमारे नोट, जो हमारे इंडिया में ये नोट्स चलते हैं। ठीक है, पहला नोट्स क्या था? फाइव रुपीज़ का। मैं आपको एक बार फिर से बता दे रही हूँ। ठीक है, अब मैं आपको एक बार फिर से बताने जा रही हूँ। पहले क्या थे हमारे कॉइन्स। ये क्या है? One rupees coin, two rupees, five rupees और टेन रुपीज़। ये क्या है हमारे कॉइन्स हैं। अब हम क्या करेंगे? अब अब नोट्स देखेंगे। ये क्या है? फर्स्ट हमारा फाइव रुपीज़ का नोट भी है और फाइव रुपीज़ की कॉइन भी है। ठीक है, फिर नेक्स्ट टेन रुपीज़। तो टेन रुपीज़ की नोट भी है और टेन रुपीज़ का कॉइन भी है। अब ट्वेंटी रुपीज़, तो यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ की तो कोई कॉइन नहीं है, सिर्फ क्या है? नोट है। तो याद रखना है one rupees, two rupees, five rupees और टेन रुपीज़ ये क्या है? कॉइन्स है। फाइव रुपीज़, फिर टेन रुपीज़, ये ट्वेंटी रुपीज़ जो आपको दिख रहे हैं ये क्या है? नोट्स हैं। फिर उसके बाद ट्वेंटी के बाद क्या आएगा हमारा? फिफ्टी रुपीज़। फिर उसके बाद क्या आएगा हमारा? हंड्रेड रुपीज़। फिर उसके बाद हमारी कौन सी नोट्स आएगी? टू हंड्रेड रुपीज़। फिर उसके बाद फाइव हंड्रेड रुपीज़।
फिर उसके बाद लास्ट हमारा क्या है? टू थाउज़ेंड। क्या है हमारा? टू थाउज़ेंड। तो ये क्या है? टू थाउज़ेंड के बाद कोई भी नोट नहीं है। टू थाउज़ेंड हमारा क्या है? आखिरी नोट है। तो ये जो कॉइन्स है और ये जो नोट्स हैं, ये क्या है? हमारे इंडिया में यही नोट्स और कॉइन्स चलते हैं। बाकी जो अलग अलग जो देश है वहाँ पे अलग अलग करेंसी चलती है। तो हमारे इंडिया में क्या है? करेंसी कॉइन्स और नोट्स है। तो अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कॉइन्स और नोट्स क्या होते हैं। तो एक बार फिर से देख लीजिए। कॉइन्स मीन्स ये one rupees, two rupees, five rupees और टेन रुपीज़। और नोट्स फाइव रुपीज़ के भी नोट्स है, फाइव रुपीज़ की कॉइन भी है, टेन रुपीज़ के भी नोट है, टेन रुपीज़ की भी कॉइन है। फिर ट्वेंटी रुपीज़ है, फिर फिफ्टी रुपीज़ है, फिर हंड्रेड है, फिर टू हंड्रेड है, फाइव हंड्रेड है एंड टू थाउजेंड है। तो ये रहा हमारा नोट्स और कॉइन्स। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि नोट्स किसे कहते हैं, कॉइन्स किसे कहते हैं और हमारे इंडिया में कौन से नोट्स और कौन से कॉइन्स चलते हैं। Thank you and have a nice day.